दोस्तों, जैसे ही मौसम बदलता है, सर्दी खांसी की समस्या होना बहुत आम समस्या है। बच्चा हो, बड़ा हो या बूढ़ा हो, सर्दी खांसी की समस्या सबको होती ही है। ऐसे में हम आपके लिए अमरूद का एक ऐसा साधारण सा नुस्खा लेकर आए हैं, जिसे अगर आप प्रयोग करते हैं, तीन से चार दिन प्रयोग करते हैं तो ये आपकी सर्दी खांसी को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देगा। यही नहीं, आपकी पुरानी से पुरानी खांसी को ये नुस्खा जड़ से ख़त्म कर देगा। आप इस नुस्खे का प्रयोग करके हैरान हो जाने वाले हैं। अमरूद अमरूद एक ऐसा फ्रूट है जो बहुत सारे लोगों का फेवरेट होता है। ये खाने में मीठा होता है और बहुत ही ईजिली हर जगह मिल जाता है। अमरूद में कितने औषधीय गुण होते हैं शायद आप इसके बारे में नहीं जानते हैं। ये दिखने में ज़रूर साधारण सा नज़र आता है, परंतु ये पेट की बहुत सारी बीमारियों को दूर करता है और ख़ास तौर पर खांसी के लिए तो ये वरदान माना जाता है। पुरानी से पुरानी खांसी को दूर करने के लिए अमरूद कितना फ़ायदेमंद है, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। आज की इस वीडियो में मैं अमरूद की आपको दो नुस्खे बताने वाली हूँ, जिससे आपके पुरानी से पुरानी खांसी भी जड़ से ठीक हो जाएगी। और अगर आपको अभी खांसी हुई है, सर्दी लगी हुई है, तो आप इस रेमेडी को प्रयोग करें, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे, आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। अमरूद में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है और अमरूद पोषक तत्वों से भरपूर होता है। आज की इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। दोस्तों, पहली रेमेडी में आप एक अमरूद लेंगे और उसे रैप कर देंगे सिल्वर फॉइल पेपर में। अब हम इसे गैस पर रखेंगे। गैस पर मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए इसे सेकना है। इसे घुमा घुमा कर सिकाई करते रहें। पाँच मिनट बाद गैस को ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। आपने इसे बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, गुनगुना रखना है, हल्का गर्म रखना है। अब इसके कवर को हटा देंगे, सिल्वर फाउल पेपर को हटा देंगे, क्योंकि हमने इसे गैस पर डायरेक्ट पकाया है तो इसका बाहर का जो परत होती है, भारी जो इसका कवर होता है वो ब्लैक हो चुकी है, स्किन इसकी ब्लैक हो चुकी है। हमें ऐसा ही अमरूद चाहिए। अब हम लेंगे एक नाइफ और ऊपर और नीचे के ब्लैक पार्ट्स को हटा देंगे। अमरूद को काट लेंगे टुकड़ों में, थोड़ा सा सेंधा नमक लेंगे और अमरूद पर छिड़क देंगे। ये रेडी है हमारी परफेक्ट खांसी की दवाई। लगातार चार दिन तक रोजाना एक अमरूद को इस तरह आपको खाना है। इसी में हम एक और चेंज कर सकते हैं दोस्तों। आपने लेना है एक अमरूद और उसके ऊपर के कवर को हटा देना है। इसमें आपने भरनी है थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन भरने के बाद आप इसके ऊपर के कवर को लगा देंगे और इसे फाउल पेपर से कवर कर देंगे। इसे उसी तरह सिकाई कीजिए जैसे हमने पहले की थी। चारों तरफ से घुमा घुमा कर मीडियम फ्लेम पर इसको सिकाई करनी है। पाँच मिनट बाद गैस को ऑफ कर देना है। थोड़ा सा ठंडा होने पर इसे निकाल देना है। निकालने के बाद जब आप इसे खोलेंगे तो इसे चाकू की मदद से काट लीजिए। काटने के बाद सेंधे नमक को इस पर छिड़क लीजिए।
अब आप इसे खाइए। ये दोनों ही नुस्खे बहुत अच्छे हैं, आप इनमें से कोई सा नुस्खा यूज़ कर सकते हैं, किसी भी रेमेडी का प्रयोग कर सकते हैं, दोनों ही बहुत इफ़ेक्टिव है। तीन से चार दिन तक आपने इस तरह एक अमरूद ज़रूर खाना है और आपको तीन से चार दिन के अंदर ही अपनी खांसी में इतना आराम महसूस होगा कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो चलिए अब बताते हैं आपको दूसरी रेमेडी के बारे में, जो है अमरूद के पत्तों से। जितना फ़ायदेमंद अमरूद होता है उतना ही फ़ायदेमंद अमरूद के पत्ते भी होते हैं। एक बर्तन में हम लेंगे डेढ़ गिलास पानी और इसे बॉयल होने के लिए रख देंगे। गैस पर इसे उबलने देंगे। जब आपका पानी उबल जाएगा तो हम इसमें डालेंगे अमरूद की चार पत्तियों को। अमरूद की पत्तियों को पहले साफ पानी से धो जरूर लें दोस्तों, ताकि उसके ऊपर से मिट्टी या जो भी कुछ लगा हो वो उतर जाए। साफ कर लें उसे अच्छे से, फिर उसे पानी में डालिए। अब हम इसके साथ डालेंगे एक चुटकी सौंठ पाउडर की, सूखे अदरक के पाउडर की। ये दोनों ही चीज़ कमाल की रेमेडी बनाते हैं खांसी के लिए। जब ये उबल जाए, जब इसका पानी हाफ रह जाए, जो पानी हमने लिया था उसकी क्वांटिटी हाफ रह जाए, तब हमने इसको गैस को कर देना है ऑफ। ये देखिए हमारी पानी की क्वांटिटी हाफ हो चुकी है। पत्ते अपना कलर और रस दोनों चीज़ इस पानी में छोड़ चुके हैं। अब हम इस काढ़े को छान लेंगे। छानने के बाद जब ये गुनगुना रह जाएगा तब हम इसे पिएंगे। गरम-गरम पीने की ज़रूरत नहीं है, गुनगुना ही पीना है। आपको इसे लगातार तीन से चार दिन तक पीना है। तीन से चार बार के सेवन से ही आपकी खांसी में बहुत आराम दिखने लगेगा और जब आपको लगे कि आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो गई है तब आप इसे पीना छोड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो थी अमरूद की दो अमेजिंग रेमेडीज़। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।